ओम शांति। हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्ती का मतलब क्या है, जरा सुनिए। एक प्यारा सा दिल जो कभी नफरत नहीं करता, एक प्यारी सी मुस्कान जो कभी फीकी नहीं पड़ती, एक एहसास जो कभी दुख नहीं देता और एक रिश्ता जो कभी ख़त्म नहीं होता। आज की कहानी का शीर्षक है सच्चा दोस्त। आइए सुनते हैं कहानी। वरुण और धवन दोनों ही एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त थे। दोनों क्लास में अव्वल आते थे। धवन पहला, वरुण दूसरा। वे एक दूसरे की सहायता करते थे। वरुण सब्जी वाले का बेटा और धवन साहूकार का। वे दोनों एक साथ स्कूल में जाते थे। धवन अमीर था पर घमंड नहीं था। उसके स्वभाव में एक खामी थी, उसे गुस्सा जल्दी आ जाता था। हर साल धवन अव्वल आता था, वरुण दूसरा। इस साल वरुण ने धवन को पीछे छोड़ दिया। इस सफलता पर उसे बधाई देनी चाहिए। वरुण इस कामयाबी पर बहुत खुश था, तो दूसरी तरफ धवन को हार बर्दाश्त नहीं हो रही थी। अरे धवन, तुम अकेले क्यों बैठे हो? चलो समुद्र में डुबकी लगाते हैं। मुझे तुमसे बात नहीं करनी। तुमने चीटिंग करके पहला नंबर हासिल किया, मैं चीटिंग नहीं करता। वह रेत पर कुछ लिखने लगता है। आज धवन ने मुझसे झगड़ा किया और मुझे धोखेबाज कहा। धवन सोचता है, ये मैंने ठीक नहीं किया। वरुण एक अच्छा दोस्त है, वो कभी चीटिंग नहीं करेगा। उसने अपनी मेहनत से पहला नंबर हासिल किया है। मुझे उसकी इस कामयाबी पर खुश होकर बधाई देनी चाहिए थी। वो हमेशा मेरी कामयाबी पर बधाई देता है और मैंने क्या किया, उसे धोखेबाज कहा। लगता है वरुण अब मुझे कभी माफ़ नहीं करेगा। धवन सोच ही रहा था कि उस किनारे पर भगदड़ मच गई। लोग जोर जोर से चिल्लाने लगे, अरे वो डूब जाएगा, अरे ये तो वरुण है। अपने दोस्त को डूबता देख दौड़ता हुआ वहाँ आता है। वह समुद्र में छलांग लगाकर वरुण की तरफ बढ़ने लगता है। वरुण बचाओ बचाओ, कोई बचाओ कह रहा है। घबराओ नहीं दोस्त, मैं आ रहा हूँ, हिम्मत मत हारना, मैं आ गया दोस्त। धवन, तुमने अपनी जान मेरे लिए जोखिम में डाल दी, तुम मेरे दोस्त जो हो। तभी समुद्री सुरक्षा रक्षकों की टीम लॉन्च से वहां पहुंच जाती है और उन दोनों को सुरक्षित लॉन्च पर चढ़ा लेती है। तुमने बड़ी बहादुरी का काम किया है, सैल्यूट।
शुक्रिया दोस्त, मैं तुम्हारा ये उपकार कभी नहीं भूलूंगा। वरुण, मैं तुमसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। थोड़ी देर पहले मैंने गुस्से में आकर बहुत बुरा कहा। धवन की इस बात पर वरुण मुस्कुराने लगता है। वरुण उसे एक बड़े पत्थर के पास ले जाता है। वरुण उस बड़े पत्थर पर कुछ लिखने लगता है। तुम क्या कर रहे हो? झगड़ा हुआ था तब तुमने रेत पर लिखा था। वरुण कहता है, कौन सी यादों को मिटाना है और कौन सी यादों को संभालना है, ये हमें तय करना पड़ता है। कब की जो कड़वी बातें तुमने कही वो मैंने रेत पर लिखकर मिटा दी। अब जो इस पत्थर पर लिख रहा हूँ वो इतनी आसानी से मिटने वाली नहीं है। ये अच्छी याद है, इसे हम संभालना चाहते हैं। धवन कहता है, अब समझे, वाह कितनी बड़ी बात कह दी। हम हमेशा एक दूसरे के सच्चे दोस्त बने रहेंगे। वो कहते हैं ना, कभी किसी से माफ़ी मांग लेनी चाहिए और कभी किसी को माफ़ कर देना चाहिए। तुम मेरे सच्चे दोस्त हो, चलो घर चलते हैं। इससे मुझे ये सीख मिलती है, हमें एक दूसरे की गलतियों को सुधार कर रिश्तों को मजबूत बनाना चाहिए। ओम शांति।